प्रुपस्तित श्री सी स्री त्रिदंडी चिन्ना जियर स्वामे जी डॉक्टर जे रामेश्वर राव मुख्य ट्रस्टी श्री सी लक्समन राव अध्यक्स जीवा मेरे साथी संसद और तिलंगना भारती जनता पाटी के अध्यक्स श्रीमान बंडी संजे कुमार जी और आज देश भर से अनेक मत अनेक संपरदाय के यहां पधारे हुए सभी संत गण सभी आचारिय गण आप सभी के स्री चाउनों में प्रणाम करकर मैं मेरी बात की सुरुआत करना चाहते स्वामी जी की विनम्रता कई बार शोब जनक कुछ लोगों के लिए हो जाती है उन्होंने कहा कि महान समारक जो रामानुजाचरिय का उनके जिवन की कलपना और जिवन के कर्तुत्तों से बना है मेरे आने से लोगों को आने की यहां प्रेहना होगी इस प्रकार के जो महापुरुसों के समारक होते हैं वो जिन के अंदर समवेद्ना होती है धर्म के लिए समाज के लिए कुछ करने की प्रेणा होती है इच्छा होती है ऐसे लोगों को अनेक सालों के सालों तक काम करने की चेतना और उट्सा देते हैं और मैं बड़ी विनम्रता से स्वामे जी आपको कहना चाहता हूं आप युगो तक ऐसे अनेक धर्म अनुरागी लोगों को फ्रेणा और उत्सा आपका बगवद रामानुजार्य का जो समारक बनाया है वो देता रहेगा पुझ्यसंत गण यहाँ उपस्तित है मैं इस सब के भी कहना चाहता हूँ कि कोई भी मत कोई भी संपरदाय के अनुयाई हो वो सभी को एक बार यहाँ आने की प्रेणा इसलिए देनी चाहिए कि अन्ततो घत्वा सनातन धर्म की सरण में ही सब के उधार का मूल बसा हुआ रामानुजा चार्य के जीवन के एक हजार साल उनकी सहस्त्राप्दी इसका इच्छे इससे बड़ा उनके काम को कोई भावान जली भी नहीं हो सकती स्मरणान जली भी नहीं हो सकती कारियान जली भी नहीं हो सकती रामा नुजारचारिय के जीवन को उनके संदेश को सब जीव एक समान है वेदों के मुल वाक्य को उन्होंने समय की गर्थ से बाहर निकाल कर अपने कर्टुत्व से किसी की भी लिये कटु कुछ बुले बगर अनेक परंपराओं को तोड़ते हुए समाज के बीच में रखा उसको प्रस्तापीत किया और आज एक हजार साल के बाद भी न केवल भारत पूरे विश्व को वो संदेश दे रहा है इस Statue of Equity की प्रतिमा अभी हभी हमारे देश के सन्मानिय प्रधानमंत्री श्रीमा नरेंद्र मोदी जी और डंडी स्वामी जी के करकमलों से इसका उद्धाटन हुआ मैं अभी वहाँ जाकर आया हूँ अगर दूर से देखते हैं तो ये प्रतिमा दूर से देखते ही अदभूत आत्मा को सान्ती देती है चित को प्रसंता करती है और मन को आलहाद करती है मगर जैसे ही नजदीक जाते हैं और वो हॉल्क से होकर रामानुचार्य का संदेश देश की सभी भासाओं में सभी मुमुक्षों को मिल पाए इस प्रकार की व्योस्ता जो स्वामी जी ने की है उसको ग्राहिय करते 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 समय निकाल कर जब उपर जाकर रामानुचार्य के विराट मूर्ति का दर्शन होता है तब मालूम होता है कि हम कितने बड़े महापुरुष को प्रणाम करने के लिए आए है भगवद रामानुचाचार्य यह पूरे देश पूरी दुनिया के लिए इक्वालिटी का समता का जो संदेश दिया वो इस मारक के बाद युगो युगो तक नकेवल भारत समगर विश्व में अपना संदेश सनातन भर्म का संदेश पहलाने का काम करेगा उचको मुझे विश्वास है भारत के इतियास को महा भारत के पहले से लेकर रामायन काल से लेकर आज तक देखे थे बहुत सारे उतार चड़ाव आए है और सनातन धर्म भी काल की अनेक थपेड़ों को खाते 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 अपनी अस्तित्व को बचाते हुए कभी दैदी पेमान सवरूप से कभी आगे आने वाले सवरूप में जाने के लिए एक प्रकार से कभी काल बाईय होने बगर सनातन धर्म भी इसके साथ ही आगे बढ़ता है हमने देखा है सनातन धर्म पर जब जब संकट आया कोई न कोई आया जिसने सनातन धर्म की जियोत को प्रज्वलित की दैदी पेमान की और एग्यान यात्रा को समग्रविश्व में आगे बढ़ा है रामानुजाचारिय भी एक ऐसे ही व्यक्ती थे जिन्नों ने संकराचारिय के बाद एक काम को बहुत अच्छे तरीके से किया आदी संकर ने डेर सारे मत मतांतरों को एक करते हुए सनातन धर्म की छत्रचाया में देश को एक करने का एक छत्री के नीचे लाने का काम किया और रामानुज्योचारिय ने अपने जीवन कवन से पूरे देश को सनातन धर्म के साथ जोडने का काम किया कई सारे कूरिवाज कूप रथाएं कटू विरोध करे बगर अपने कर्म से उन्होंने बढ़ली कई बार मैं जब पढ़ता हूँ तब मुझे विचार आता है कि सनातन धर्म में ऐसा क्या है कि जिसकी दाराक्षून रूप से कालबाईय होये बगर बहे ही जाती है इसके अंदर अमरुत तत्व क्या है और कई सारे धर्मों का भी अभ्यास करते हैं जब तुलनात्मक अभ्यास करते हैं तो नजर में आता है कि सनातन धर्म में मैं ही सत्य हूँ ये जड़ता और अहंकार नहीं हमारे यहां सास्तराज की व्योस्ता रही खंडन की व्योस्ता रही मंदन की व्योस्ता रही और सुरेष्ट को सुकाने की विनम्रता भी रही और इसी के कारण सनातन धर्म आगे बढ़ता गया बढ़ता गया हो सकता है आज ध्यान से देखने वालों को देखे कि हम काफी पिछड गए है मगर ये सारे देश के सभी मतों के संप्रदाय के आचारे यहां बेठे है आप सभी को देखकर मुझे पूरा भरोसा है कि ये आत्रा ना कभी रुकेगी ना कभी थमेगी और फिर से एक बार निग्विजई होकर पूरे विश्व के अंदर ज्यान का प्रचार वर फ्रसार करेगी आज मैं जब यहां आया हूँ तब इस पवित्र भूमी पर यहां पर जो समारक बनाया है और इसके साथ साथ वेद अभ्यास की भी वियोस्ता करी है वेद की नौके नौ साखाओं के अभ्यास सास्त्रोक्त तरीके से हो सके ऐसे विद्यार्थी भी यहां से निकलेंगे पूरे देश बर में फैलेंगे और जहां जहां जाएंगे वहां वेद के ज्यान की सुगंद को उसकी ज्योत को प्रजवलित करते जाएंगे और इसके साथ रामाना जुचार्य का जो संदेश था उनका जीवन का संदेश था और इस संदेश को हर व्यक्ति समझ सके इस प्रकार से यही समारक के साथ देश की सभी भासाओं में करने का काम स्वामे जी ने किया है मैं फिर से पुझ्य स्री चिन्ना जीयर स्वामे जी को बहुत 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 समग्र देश की वर से साधुवाद और धन्यवाद करना चाहता हूँ आज जब मैं यहाँ आया हूँ तब यहाँ पर 1035 कुन के साथ स्री लक्षमी नारएन महायग्य भी हो रहा है चारो वेत की नो की नो उपलब्द साखाओं का पाठ भी किया जा रहा है अस्टाक्षरी मंत्र का 10 करोड जाप हो रहा है जिसे हमें मालूम पड़ेगा कि यह धर्दी हमेशा के लिए कितनी पवित्र होने वाली है इतियास पुराणों और आगमों का भी पाठ हो रहा है एक व्यावस्ता किया गया है और स्री रंगम के रंगनात तिरुमाला के तिरुपती के श्री वेंकर टेस्वर स्वामी सहीद 108 प्रेणा केंद्रो दिव्य देशों के आभिसेख से यह मूर्ती के आगे यगन संपन हो रहा है महाप्रसाद भी 2400 गंटों गंटे भक्तों के लिए वित्रित किया जा रहा है और आज मैं इतना जरूर कहतना चाहता हूँ कि आपका यह जो प्रयास है आने वाले अनेक सालों तक स्वामी जी इसको पूरा देश याद रखेगा सनातन धर्म के सभी अनुयाई चाहे किसी भी मत को मानने वाले हो वो सभी इसको जरूर याद करेंगे इसका अनुमोदना भी करेंगे मेरा स्वामी जी से परिचय दोजार तीन में गुजरात में जब भुकम पाया तब हुआ था स्वामी जी चुप चाप कोई सुविधा सरकारी सुविधा मांगे बगेर एक गाम पकड़कर बैट गए थे और वो गाउं को पूरा बना कर ही वहां से इसके बाद में भी मेरा दो बार समपरक आया मैं वो गाउं के उध्ञाटन के लिए वहां कच गया था जो स्वामी जी ने बनाया था और उसके बाद भी जब जब भी मिला मुझे आश्चरे होता है कि इतने बड़े बड़े काम करने की प्रेणा स्वामी जी कहां से लाते हैं और इस वर उनको पूरी करने की भी बहुत बड़ी क्षम्ता देता है आज वैदिक परंपरा और संस्कृति की सिक्सा देने का आपने यहाँ पर जो काम सुरू किया है मैं इस वर से हमेशा प्राथना करूंगा स्वामी जी मेरी नित्य प्राथना का हिस्सा रहेगा कि एक काम अनेक युगों तक चलता रहे और सनातन धर्म की सेवा करता रहे इतने सारे विद्वानों के सामने इतने संतों के सामने विश्ष्टा द्वाईत दर्शन पर मेरे लिए कुछ बोलना असंभव है मैं जन्म से वैश्णव हूँ और सुद्दाद्वाईत का अनुयाई हूँ मेरी माता वलबाचारिय के सुद्धाद्वईत के आदार पर ही पूरा जीवन जी मगर मैं हाँ विशिष्टाद्वईत पर कोई बात करना नहीं चाहता क्योंकि ना मेरी योग्यता है ना इतने बड़े संतों के सामने मैं कुछ बोल सकता हूँ परन्तु मैं इतना जरूर केरना चाहता हूँ काइज जब में आया हूँ तब मैं रामवानुचारे के लिए जरूर कुथ बात करना चाहता हूँ हींदू पंचांग में इसका चक्र साथ साल का होता है और साथवा जन्म दिन संस्ट अब्दपूर्ती के नाम से मनाया जाता है और हमारे यहां सास्त्रों में मनुस्य के पूर्ण जीवन काल का अर्थ है दो चक्र को जो जीवित रहता है 120 साल के पूर्ण जीवन की कल्पना करी है और रामानुजाचारिय ने भी 120 साल का पूर्ण आयुशे इस पूर्थी पर भोगा और इस्वर ने ही देर सारे कूरिवाजों को सनातन दर्म से बहार निकालने के लिए और इतनी मदूर्था के साथ अपने कर्तुतों से बहार निकालने के लिए रामानुजाचारिय के रूप में ही यहां आकर हम सब के बीच में 120 साल अपना काम करने का एक प्रयास किया था और इसी का परिणाम है कि आज सनातन दर्म पूरा एक होकर फिर से एक बार नई उर्जा के साथ आगे बढ़ने की दिसा में जाहार है समाज में समता समरस्ता स्थापित करने के लिए द्वेत अद्वेत फिर विसिष्टा द्वित और उसमें भी आगे कई आचारियों ने अनेक प्रकार से इसकी मिमान साकी ब्रह्म सुत्र के एक प्रकार से जटिल ज्यान से लोकबोग्य ज्यान को बनाने का काम इन आचारियों ने किया और इसी के माध्यम से आज अनेक लोग बहुत बड़ा ज्यान नहुने के बावजूद भी अपना जीवन वेद के बताये रास्तों पर जी रहे हैं क्योंकि आचारियों ने जो जीवन पदिक्त को बताया उसी को आचरण में रखा और आज ज्यान नहोने के बावजूद भी कई लोग वेद के आधार पर अपना जीवन जीते हैं उसमें सबसे बड़ा योगदान रामानुजवाचारिय जी का था आधि संकर के अध्वेत दर्शन, माधवाचारे के ध्वेत दर्शन और रामानुज़ाचारे के विशिष्टा ध्वेत के कारण ही आज वहिष्णव संप्रदायम ने अनेक प्रकार के जीवों को आगे बढ़ने का और वेद आधारित जीवन जीने का रास्ता प्रसस्त हुआ है रामानुजाचारे ने मध्यम मार्ग को व्याख्याहीत करते हुए विशिष्टा द्वैत की अवधारनादी और भारतिय समाज में एकत्व लाने का स्थापीत करने का एक्रांती कारी काम किया रामानुजाचारे के विशिष्ट द्वैत दर्शन के कारण ही पूरव से पस्चिम और उत्तर से दक्सिन तक भारत एक सुत्र में बना कई सारे भक्ति आंदोलनों के मूल ढूंडेंगे तो रामानुजाचारे के विशिष्ट द्वैत के अंदर ही हमें मिलेंगे मैं आगे इस पर आपको बताऊंगा यहाँ पर बहुत सारे संत बैठे हैं रामानुजाचारे के जीवन को इनके योगदान को सरल सब्दों में कुछ विभागों में अगर बात देते हैं तो सम्रस्ता एक ग्यान ग्रहन में समानता सभी को ग्यान ग्रहन करने का अधिकार है और ये भी उन्होंने प्रस्तापित किया जातिकत भेदबाव को भी उस जमाने में एक हजार सार पहले समाप्त करने के लिए क्रांती कारी काम किया ख्रमता के अनुसार काम का विभाजन पूजा के अधिकारों को भी मंदीर के पूरे संचालण को 20 इससो में बाटा और हर समाज को इसके साथ जूड़ने का उन्होंने काम किया भासा की समान्ता को भी उन्होंने प्रस्ताफित किया और मोक्स के अधिकार को भी एक विशिष्ट वर्क की जगए सब जीव को मोक्स का अधिकार है अगर ज्यान और भ्यक्ति के मार्क पर चलते हैं इसको भी उन्होंने किया और एक मेरे एनालिसिस से मैं जुड़ा है मैं बात को बताऊंगा रामानुजाचारे अपने आप में बहुत विनम्र थे परन्तु वो विद्रोही भी थे बहुत सारी कूप्रथाओं को इनके अंदर के विद्रोही आत्मा ने समाप्त करने का काम किया था आज मैं यहां आया हूँ तब उन्होंने स्री रंगम में सन्यास लेने के बाद रामानुजाचारे साली ग्राम नामक स्थान पर रहने लगे और कई सारे ग्रंथों की रचना की ब्रह्म सुत्र के भास्या पर लिखे दो मुल ग्रंथ उनके बहुत लोग प्रिय होए श्री भास्यम एवं वेदान्त संगरहम उनके नौ ग्रंथ आज भी धेर सारी लाइब्रेरी में उपलब्ध है मैं आपको इसलिए बताना चाहता हूँ एक मेरा जन्म एक बहुत छोटे से कस्बे में हुआ है मानसा करकर गुजराथ से अमदाबाद से 50 किलोमेटर दूर गाओं है और मेरे गाओं में डेड़ सो साल पुरानी लाइब्रेरी है यह नो के नो गरंद ओ लाइब्रेरी में आज भी उपलब्ध है संदेश किसी के करतुतों का कितना दूर जाता है इसका उदारन है स्री भाष्य वेदान्ट वेदान्ट सार वेदार्थ संग्रहम स्री घीता बाष्य नित्य गरंद सरना गती गद्य स्री रंग गद्य और स्री वेंकुट गद्य ए नो के नो गरंद आज अनेक लाइब्रियों के अंदर उपस्तित है और कई जग़ पे मुमुक्सु अपनी मुमुक्सा को मुमुक्सा पीपासा को सांत करने का काम करते हैं रामानुजाचारे ने मैंने जैसे पहले कहा सम्ता और सम्रस्ता का मेसेज अपने कर्टुत्व से दिया और उन्होंने सभी वर्ग के लोगों को सिश्य भी बनाया सभी वर्ग के लोगों के वो भी स्वहम सिश्य करें और इसी में से आगे बढ़ते हुए रामानुजाचारे की सिश्य परंपरा में रामानंद हुए इससे आगे बढ़ते हुए इनके सिश्यों में कबीर रहधास और सुर्दास भी हुए और इस प्रकार से ज्यान परंपरा नजाने कितने प्रदेशों में कितने गाओं में पहुँची अगर समता और समरस्ता का उन्होंने रास्ता न खुला होता तो कबीर रहधास को ये वेदों के रहस्यों की जानकारी कभी न मिलती रहधास को वेदों के रहस्यों की जानकारी कभी न मिलती सुर्दास को भी न मिलती और घोष्टी पूर्ण की कथा भी बहुत हम सब को प्रेणा देने वाली है एक बार कुछ मंत्र सीखने के लिए रामानुजाचारिय घोष्टी पूर्ण की वहां गए अठारा बार जाने के बाद भी उनको उचीत नहीं पाया उन्नीस भी बार जब कए तब उन्होंने कहा कि आपको मैं मंत्र तो सिखाता हूँ मगर तभी सिखाऊंगा जब अयोग्य के सामने आप उसका उच्चारन नहीं करोंगे रामानुजाचारिय ने उन्हों से मंत्र सिखा और मिनार के उपर चड़कर जोर से वो मंत्र को बोले नीचे आए गुरु गोष्टी पूर्ण बड़े घुसा हो गए उन्होंने गुसे के भाव के साथ कहा किया किया तुम नरक में जाओंगे तो रामानुजाचारिय ने बाल सहज विनम्रता के साथ कहा नरक में जाने से कोई दिक्कत नहीं है अगे अनेक जीवातमाओ का कल्यान होता है तो मुझे नरक भी पसंगे और ये कहते ही गोष्टी पूर्णा के पूरा गुसा समन हो गया और उन्हें एमपे रुनार मतलब मेरे भगवान ऐसा कहकर रामानुजाचारिय से घुरु ने सोयम आसिरवात मागे जातिकत बेदबाव को भी रामानुजाचारिय ने समाप्त करने का काम किया कांची पूर्ण एक ब्रह्मने तर जाती से जब वो उनका सिश्य बनने के लिए गए तब उन्होंने कहा कि परंपरा ऐसी है आप ब्रह्मन हो मैं आपको सिश्य नहीं बना सकता रामानुजाचारिय ने उतर दिया यदि सास्त्रों का ग्यान केवल इस्वर की भक्ति इसकी जगे केवल इस्वर की भक्ति की जगे अहंकार और अभिमान लाता है तो ग्यान मिध्या है इससे बहतर अग्यानी रहना ही है और उन्होंने बाद में उनके गुरु बनने की बाद को स्विकार किया बाबा साहब अंबिड करने भी इसको एकनोलेज करते हुए लिखा है हिंदु धर्म में सम्ता की दिशा में यदि किसी ने महत्वपुन काम किया है और उनको व्यहवार में लागू करने का प्रयास किया है तो वो संत रामानूजाचारिय ने ही किया है उन्होंने कांची पुन नाम के एक गहर भ्रम्मन को अपना गुरु बना कर एक स्पष्ट संदेश पूरे देश में देने का प्रयास किया था समता के अनुसार भगवान की सिवा करने का सब को अधिकार है इस बात को उन्होंने व्यहवार से मंदिरों के प्रसासन के अंदर लागू किया और उन्होंने प्रसासन के अंदर कई सारे 20 हिस्से बनाए और 20 हिसों में मंदीर की टोटल प्रसासन को बाट कर उन्होंने सब समाज के लोगों को 20 के 20 हिसों के साथ जोड़कर सर समाज को मंदीर के लिए कुछ करने का अधिकार देने का काम किया इस सारा समाज आज मंदीर के साथ जुडा हुआ हमें देखा, देखता मिलता है पूझा के अधिकार में भी उन्होंने समांता का अधिकार देने का काम किया मेल कोट में अपने प्रवास के दोरार रामानुज ने दिखा कि समाज के कुछ वर्गों के भक्तों को सामाजिक मानदंडों के कारण मंदिर के अंदर पुजा करने की अनुमती नहीं थी इस प्रथा से वो बहुत दुखी थे उन्होंने पुरानी प्रथा में कोई बढ़लाव करे बगर एक नई प्रथा सुरु की किसी भी भक्त की प्रुष्ट भुमी की परवा किये बगर भगवान की पुजा करने की अनुमती देने का रामार्ग प्रसस्त किया और घर पर भगवान की देवता सरूप की व्यक्तिकत पूजा को सरल और व्यवस्तित किया मित्रों जब हमें दिखता है कि भगवान को मंदीर की जगे घर में ले जाकर समाज के हर वर्क को पूजा का अधिकार दिया आगे चलकर जब आकरानताओं ने हिंदुस्तान पर आकरमन किया और मंदीर द्वस्त होने लगे रामानुजाच जब द्वस्तित करने की जो परंपराय की थी इसी के कारण हमारा सनातन धर्म आज बचा हुआ था आज मेरे घर में भी राजभोग की सिवाल लगी हुई मेरे घर में भी भगवान को भोग धराये जाते हैं ये बहुत बड़ा काम था जिनोंने कप्रे से कप्रे समय के अंद हमारे सनातन धर्म को ठिकाने का काम किया और आगे बढ़ाने का काम किया मेला ससक्ति करन के लिए भी भगवत रामानुचाचारिय ने धेर सारे काम करे तिरुवली में एक दलीत महिला के साथ सास्तरात के बाद उन्होंने उस महिला से कहा कि आप मुसे कई गुना ज्यादा ज्यानी है इसके बाद संत रामानुज अचारे ने इस महिला को दिक्सा दी और उसकी मूर्ती बनाकर एक दलीत महिला की मूर्ती बनाकर मंदिर में प्रस्तापीत करकर समग्र सनातन धर्म के अनुगायों को एक संदेश देने का काम उन्होंने किया भासा की समानता के लिए भी उन्होंने बहुत सारा काम किया संस्कृत भासा के वेद, वेदान, भगवत गिता, ब्रह्म सुत्र, साहिते का सनमान करते हैं करते रहें परंटु उन्होंने अजवारों के तमिल छंदों को भी मान देने की सुरुवात की और इसके अंदर भी परण ये प्रदेश के अंदर भी आज वेद बचा हुआ है मोक्स का अधिकार सिर्फ सन्यासियों को होता था ऐसी कीवधन्ति थी रामानुचारे ने बताया अगर छोड़ना ही सन्यास है तो अपने जीवत जीवात्मा की रक्सा जो इस्वर पर छोड़ देता है अपने जीव सर्वसव इस्वर को सौंपने वाला व्यक्ति मोक्स का अधिकार होता है और सर्ववण के सभी पूरुष और मैलाओ को मोक्स के अधिकार का भी उन्होंने किया अंत में मैं एक बात कहना चाहतूं उनके पूरे जीवन में हमने तो देखा नहीं ना सुना है आज ना कोई रा बहुत सारी कूरू प्रथाओं को उदों ने बदलने का काम किया। मगर वो आत्मा के अंदर कूरू प्रथाओं के प्रति विद्रो का ही बाउध। विनम्रता और विद्रो दो मिल जाते हैं तो सुधार जन्म लेता है। कूर्पथा को अविवेक करे बगर अपने कर्टुत्व से बदलना इसी को सुधार कहते हैं और एक काम भगवद रहमानुजाचार्य ने किया है और आज मैं इतना जरूर कह सकता हूँ मैं देश भर के हिसों का मैंने ब्रमन किया है बेज बरके स्रद्धा केंद्रों के अंदर जाकर मैंने मेरा सर्ष चुका है कई सारे संप्रदायों में इसके मूल में जाते हैं तो रामानुजाचार्य का विशिष्ट अद्वित ही आता है मैं कुछ उदान जरूर देना चाहता हूँ महाराष्ट में वारकरी संप्रदाय के मूल में जाएंगे तो आपको रामानुजाचार्य का विशिष्ट अद्वित का सिध्धान्त मिलेगा राजस्तान और गुजरात के वल्लब संप्रदाय में जाएंगे तो भी वो मिलेगा मध्य भारत बंगाल और मनिपूर के चैतन्य संप्रदाय में जाएंगे तो उसके मूल में भी ये मिलेगा और असाम के संकर देव और मादव देव के मुल में जाएंगे उनके उपदेशों के मुल में जाएंगे तो भी आपको विसिष्ट अद्वीत में एक व्यक्ति ने जो सिद्धान प्रतिपात की है जिसमें समानता का मुल मंत्र था उसके देश के अनेक हिसों में साइद रामानुजाचारी अपने जीवन में कभी मनिपुर नहीं गए हूँ ना आसाम गए हूँ परन्तु गुजरात के छोटे से गाउं में भी जाएंगे तो आज वल्लब संप्रदाय के अनुव्याई मिलेंगे आसाम के अंतिम गाउं में मैं गया हूँ जो बांगला देश की बॉडर पर है वहाँ पर भी संकर देव के अनुव्याई मिलते हैं और बंगाल के अंतिम गाउं में भी गाया हूँ वहाँ पर भी चैतन महाप्रभू का किर्तन करने वाले लोग भक्ती संप्रदाय के लोग म सहीत बार महापूरोसों की परंपरा भी रामानुज से ही उपन हुई है इस परंपरा का गुनकान करते हुए कभिरदास इन एक दोहे में लिखाए स्री नारायन मुल हमारे रामानुज की साख रंगकार में रमता जोकी गुरु रामानन्ने भाग एक व्यक्ति के जीवन से जो दक्सिन भारत में जन्मा तमिल नाडू में जन्मा उसने कभिरदास को प्रेणा देने का काम किया और कभिरदास ने समाज के सभी निचले वर्गों को उठाने का काम किया और आज मैं इतना जरूर कहता हूं कि उन्होंने धेर सारे मेनेजमेंट के लिए भी काम किये थे मग अगर इसके बारे में जाने का भी समय नहीं है आज मैं इतना कहना चाहता हूँ विशिष्टाद्वईत का विशिष्टाद्वईत दर्सन और भक्ति संप्रदाय ये दोनों जब तक पृत्वी रहेगी तब तक अक्षोन रहेंगे कभी कालबायन नहीं होंगे और सामी जी रामानुजाचारे के संदेश को आगे बढ़ाती जाएगी और पुज्य संतों और माताओ बैनों भाईयों को भी मैं कहना चाहता हूँ ये विधी का ही आसिरवाद है विधाता का ही आसिरवाद है कि जिस कालखंड में स्टेच्य अप इक्विटी बनता है उसी कालखंड मे राम मंदिर का भी पुनर निर्मान भवे राम मंदिर का होता है इसी कालखंड में कासी विशोनात कोरीडोर का भी साड़े छे सो साल के बाद पुनरोद्धार होता है इसी कालखंड में केदारदाम भी बनता है इसी कालखंड के अंदर बद्री धाम का भी पुनर निर्मान क निव डाला जाता है एक काल खंड है जहां से जहां से सनातन धर्म को उटकर जागरू थोकर समगर विश्व के अंदर अपने दैदी पम्यान ज्यान को आगे बढ़ाना है मित्रो और आज मुझे यहां पर इस कारेक्रम में स्वामी जी ने निमंत्रित किया मैं जीवन भर आप का कृतकी रहूँगा स्वामी जी आपने ये महान कारे के अंदर मुझे चोड़ा और रामानुजाचार्य के लिए कुछ बोलने का मुझे अवसर दिया मैं मानता हूं कि सालों सालों तक आपका बनाये हुआ रामानुजाचार्य का इस्टैच्यू अप इक्विटी फिसिष एक बार समग्र देश वास्यों की और से आपको प्रणाम करकर मेरी बाने को विणाम देता हूं वंदे मात्री